एनेच चो आलिस पर कोतवाली थाना अंतरगत मेडिकल कॉलेज के सामने मंगलवार देर साम करीब साड़े साथ बजे एक दर्दनाग शड़क हाथसा सामने आया है यहां एक अग्यात यात्री बस ने इसकूटी में टककर मार दी इस हाथसे में इसकूटी सवार एक यूबग की मौके पर ही मौत हो गई जबकि दूसरा यूबग गंभी रूप से घायल हो गया है जिसे उक्चार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है जानकारी के अनुसार बढ़ोनी कस्वा निवासी 26 वर्सी आकास पिता कैलास गौतम अपने इसकूटी पर शवार होकर डबरा निवासी दोस्त मुकूल कश्यब उम्र 27 वर्स के साथ बुंदेला कालोनी किसी निजी काम से आ रहा था रास्ते में मेडिकल कॉलेज के सामने गौलियर की ओर से आ रही अग्यात सवारिवस ने पीछे से स्कूटी को टक कर मार दी हाथसे में मुकुल की मौके पर ही मौत हो गई और आकास गंभी रूप से घायल हो गया जिसे रहागीरों ने 108 इंपुलेंस की मदद से उपचार के की जांच कर रही है